हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे ट्रेडिशनल वे में खीर। इसके लिए यहाँ पे मैंने हाफ कप राइस को दो से तीन घंटे सोक किया है। उसके बाद मैंने इसमें दो लीटर टोन मिल्क का यूज़ किया है। आप चाहें तो फुल क्रीम मिल्क भी यूज़ कर सकते हैं। इसे हाई फ्लेम में एक उबाल आने तक पहले पकाएं और उसके बाद फ्लेम को मीडियम कर दीजिए या फिर लो कर दीजिए। इसे कंटिन्यू स्टर कीजिए। एक चीज़ का ध्यान रखिए कि आप इसे ऐसे ही मत छोड़िएगा, नहीं तो जो दूध है वो बहुत जल्दी नीचे लगना शुरू हो जाता है। तो कंटिन्यू हमें इसे स्टर करना है। और जब ये क्वांटिटी से थर्टी परसेंट लेस हो जाए, इसमें आप हाफ कटोरी चीनी डालेंगे। और उसके बाद मैंने इसे यहाँ पे आधा चम्मच इलायची पाउडर का यूज़ किया। इसे अच्छे से आप स्टर करेंगे। स्टर करने के बाद आप इसमें जितने भी आपके नट्स आपने काटे हुए हैं आप उसे डालिए। और यकीन मानिए अगर कोई नट्स नहीं भी हैं तो ये खीर खाने में इतनी लाजवाब होती है कि मुंह में डालने के साथ ही घुल जाती है और इसका स्वाद बिल्कुल रबड़ी जैसे होता है।
इस recipe को आप एक बार ज़रूर बना के देखिएगा और मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स पे ये recipe आपको कैसी लगी। Thank you so much for watching Zaykaa Girls. Please like and subscribe.